नमस्कार आप मुझे देख रहे हैं M.N.S. News Live पर खबरों की शुरुआत करें इससे पहले एक नजर आज की हेडलाइन्स पर नाखपुर जीले में 1086 नए संक्रमीत मिले और 26 की मोद दो पईया चालव नाबालिक की दुर्गटना में मोद सिताबर दिमिरक्तदान शीविर आज आएए देखते हैं कपरयाब विस्तार से नाखपुर जीले में 1086 नए संक्रमीत मिले और 26 की मोद शनिवार को शहर में जहाद 445 नए संक्रमीत मिले वही 7 की मोद हो गई जबकि ग्रामीन इलाके में 631 पोजिटिव मिले और 9 की मोद हो गई जीले के बाहर के 10 संक्रमीतों की मोद हुई अब तक कुल 47,017 संक्रमीत मिले और 8,744 की मोद हुई शनिवार को 2872 मरीश ठीक हुए इसमें शहर के 1393 ग्रामीन के 1489 थे अब तक कुल 4,040,031 संक्रमीत ठीक हो चुके है रिकवरी रेट लंबे अर्से बाद 94.90 फिस्दी पर चाप हो चा नाकपुर जिले में पिछले 24 घंटे में 19,637 नमुनों की जाच की गई 13,722 शहर के और 5915 ग्रामीन के है जाच की तुलना में शहर में संक्रमन दल 3.24 फिस्दी रहा जबकि ग्रामीन में 10.66 फिस्दी नमुने पोजिटिव आए फरवरी में एक दिन में 1181 सारवादिक मरीज मिले थे तो वही दूसरे और दूपईया चालक नाबालिक की दुरगटना में मोध अंबाजरी बाइपास रोड पर फुटपाट पर टकराने से दूपईया चालक 15 वर्ष या नाबालिक की मोध हो गई या गटना शुक्रवार दो पहर 12 बजे हुई आरूपी जैनगर निवासी प्रवीन बार सिंगे ने नाबालिक को अपनी दूपईया चलाने के लिए दी थी नाबालिक दूपईया चलाते हुए फुटपाट से टकरा कर गिर पड़ा इस दुरगटना में गंबिर जकमी हुए नाबालिक को रवीनगर चोक स्तीत एक नीजी अस्पताल में भरती किया गया जहां डॉक्टरों ने जाच के बाद उसे मुरुदगोशित कर दिया फर्यादी पिता की शिकायत पर अमबाजरी पोलिस ने आरूपी के खिलाफ विबिन धाराओ के तहट मामला दर्ज किया है तो वही तीसर और सिताबर्डी में रक्तदान शीविर आज पालिवार सेवा मंडल की ओर से 25 मई को रक्तदान शीविर का आयोजन किया गया है अप आप अमारे चैनल को एप पर भी देख सकते हैं पर इसे यूटूब पर सब्सक्राइब करना न भूले अफिलाल वक्त आ चला है एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देखते हैं देशुर दुनिया की तमाम कुछ खास कबर धन्यवाद झाल झाल